Hello दोस्तों, मैं रंजन कुमार इस वीडियो में आप लोग का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आज का टॉपिक है कि एक ही water pump को दो अलग अलग Floor से कैसे ऑन और ऑफ कर सकते हैं, यानी कि फर्स्ट Floor से भी इस water pump को ऑन और ऑफ कर सकते हैं और सेकंड Floor से भी एक ही water pump को ऑन और ऑफ कर सकते हैं। तो ये वायरिंग बहुत ही आसान है, लेकिन वही बात है कि जानते हैं तो बहुत ही आसान है और नहीं जानते हैं तो बहुत ही मुश्किल है। लेकिन कोई बात नहीं, ये वीडियो अगर पूरा आप लोग देख लेते हैं तो बहुत ही आसानी से ये वायरिंग आप लोग कर लेंगे। तो चलिए आगे जानते हैं। तो ये कनेक्शन करने के लिए दो टू वे स्विच चाहिए और दो इंडिकेटर चाहिए। तो देखिए ये और ये टू वे स्विच है और ये और ये इंडिकेटर है। तो दो टू वे स्विच और दो इंडिकेटर ले लेंगे। इसके बाद इसको डिटेल में समझते हैं कि कैसे वायरिंग करना है। अब ये देखिए यहाँ पे फाइव पिन सॉकेट है, ये water pump है, ये इंडिकेटर है और ये इंडिकेटर है और ये टू वे स्विच है और ये टू वे स्विच है। तो यानी कि ये टू वे स्विच और ये इंडिकेटर सेकंड Floor समझ लीजिए और ये टू वे स्विच और इंडिकेटर फर्स्ट Floor समझ लीजिए। अब देखिए इसका कनेक्शन कैसे करना है। तो टू वे स्विच में थ्री पॉइंट होता है, वन वे स्विच लेंगे तो इसमें टू ही दो पॉइंट होता है, लेकिन थ्री वे स्विच में थ्री पॉइंट होता है। तो देखिए एक ये है, एक ये है और एक ये है। वैसे ही ये भी टू वे स्विच में थ्री पॉइंट है, इंडिकेटर में टू पॉइंट है। देखिए एक ये है और एक ये है, इसमें भी टू पॉइंट है, एक ये है और एक ये है। ये बाकी ये वाला पॉइंट खाली है, इसमें कोई पेंच वेंच नहीं है, ना कोई कनेक्शन है, तो ये खाली है। तो ये टू वे स्विच कैसे काम करता है वो समझ लीजिए। जब आप ऊपर की तरफ दबाएंगे तो ये और ये पॉइंट कनेक्ट हो जाएगा और ये और ये डिसकनेक्ट हो जाएगा। जब आप नीचे की तरफ दबाएंगे तो ये और ये पॉइंट कनेक्ट हो जाएगा और ऊपर वाला ये दोनों ये और ये डिसकनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से टू वे स्विच काम करता है। तो अब सबसे पहले क्या करेंगे कि इस पॉइंट में और इस पॉइंट में एक वायर जोड़ लेंगे, देखिए इस तरीके से। उसके बाद फिर क्या करेंगे कि इस ये ऊपर वाले पॉइंट में और ये नीचे वाले पॉइंट में, ये खाली दोनों पॉइंट है, बीच वाला छोड़ देंगे अभी। इस पॉइंट में और इस पॉइंट में एक वायर जोड़ लेंगे। देखिए अब ये वायर कितनी लंबी रखना है आपको वो समझ लीजिए। जैसे कि फर्स्ट ये फर्स्ट Floor है और ये सेकंड Floor है, तो ये दोनों Floor की दूरी जितनी है उतनी ही लंबी ये दोनों वायर लगेगी, क्योंकि फर्स्ट Floor से सेकंड Floor पे जाना है, क्योंकि ये दोनों स्विच और इंडिकेटर सेकंड Floor पे लगा हुआ है और ये स्विच और इंडिकेटर फर्स्ट Floor पे लगा हुआ है। तो इसकी दूरी जितनी होगी उतनी लंबी आपकी वायर लगेगी, तो ये समझ लीजिएगा। तो ये बताने के लिए मैं ऐसे दिखा रहा हूँ। अब इसके बाद इंडिकेटर को न्यूट्रल देंगे, ये इस पॉइंट में और इस पॉइंट में न्यूट्रल दे देंगे। तो ये देखिए आपके घर में भी एम सी बी या जो भी कुछ लगा होगा तो वहीं से कनेक्शन लेना है। खंभे से फेस और न्यूट्रल मीटर में आया होगा और मीटर से एम सी बी में आया होगा, तो एम सी बी में इन होके और एम सी बी से यहाँ से आउट हो रहा होगा। तो आउट साइड से कनेक्शन लेना है, इन साइड से नहीं लेना है, आउट साइड से लेना है। तो यहाँ से न्यूट्रल ले लेंगे और इस पॉइंट में और इस पॉइंट में न्यूट्रल कनेक्ट कर देंगे। देखिए इस तरीके से। अब ये इंडिकेटर को न्यूट्रल मिल गया। अब ये फाइव पिन सॉकेट को भी न्यूट्रल चाहिए क्योंकि यहाँ से motor चलना है, तो इसी लाइन से एक न्यूट्रल इस पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे। अब देखिए यहीं से न्यूट्रल यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। अब इसके बाद क्या करना है, इसमें फेस देना है। अब ये न्यूट्रल कनेक्शन करने के बाद फेस को यहाँ से लेंगे और ये सेकंड Floor वाले motor के स्विच के बीच वाले पॉइंट पे यहाँ पे देंगे। तो यहाँ से और यहाँ पे कनेक्ट कर लेंगे एक वायर। देखिए इस तरीके से। तो फेस यहाँ से यहाँ आ गया। अब इसके बाद फर्स्ट Floor वाले motor का जो स्विच है उसके बीच वाले पॉइंट से इस पॉइंट से एक वायर कनेक्ट करेंगे और ये फाइव पिन सॉकेट के इस वाले पॉइंट पे कनेक्ट कर देंगे। देखिए इस तरह से। तब ये कनेक्ट हो गया। अब ये दोनों इंडिकेटर को जलने के लिए फेस चाहिए। तो इंडिकेटर का कनेक्शन कैसे करना है कि जब motor चले जब ही ये दोनों इंडिकेटर चले, जब motor नहीं चले तो ये इंडिकेटर नहीं चले, क्योंकि motor चलना है जब ही ये इंडिकेट करेगा, motor बंद रहेगा तो ये इंडिकेट नहीं करेगा। ये इंडिकेटर इसलिए लगा रहे हैं कि हमें motor जब चले जब ये इंडिकेट करे कि हमारा motor चल रहा है। इसको इसी लाइन से इस इंडिकेटर के इस पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे और ये वाला इंडिकेटर के इस पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे। देखिए इस तरह से ये motor वाला वायर है जो यहाँ पे फाइव इंच सॉकेट से motor चलना है, तो इसी वायर में इसको कनेक्ट कर दिया इंडिकेटर के इस पॉइंट को और इस पॉइंट को। तो अब इंडिकेटर को भी फेस मिल गया। जब motor चलेगा तो motor को भी फेस मिलेगा, एक ही साथ इंडिकेटर को भी मिलेगा। तो यानी कि जब motor चलेगा तो ये इंडिकेट करेगा। तो ऐसे कनेक्शन हो गया। अब ये कनेक्शन हमारा इधर का कंप्लीट हो गया। अब ये water pump जो है इसको फाइव इंच सॉकेट में लगा लेंगे। आप डायरेक्ट ये न्यूट्रल और ये फेस को डायरेक्ट motor में जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर प्लग लगा हुआ है तो यहाँ फाइव इंच सॉकेट लगा लीजिए, और बढ़िया वाला जो motor लोड लेता है तो इसलिए बढ़िया वाला फाइव इंच सॉकेट लगाइए, नहीं तो वो बार बार ख़राब होगा। उसके बाद देखिए motor का वायर ये फाइव इंच सॉकेट में लगा लेंगे। देखिए ये अर्थ का होता है, ये न्यूट्रल का है और ये फेस का है। अगर आपके घर में होम अर्थिंग हुआ है तो यहाँ पे होम अर्थिंग के लिए देना पड़ेगा, अगर नहीं हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं, ये खाली पॉइंट रहता है। तो अब ये कनेक्शन फुल कंप्लीट हो गया। अब समझ लीजिए कि ये काम कैसे करता है। तो देखिए फेस और न्यूट्रल जब यहाँ से एम सी बी को ऑन करेंगे, जब ऑफ रहता है तो फेस और न्यूट्रल यहाँ पे रुक जाता है, और जैसे एम सी बी को ऊपर करेंगे यानी ऑन करेंगे तो फेस यहाँ पे और यहाँ पे आ जाता है। तो जैसे न्यूट्रल यहाँ पे आएगा तो ये सबको न्यूट्रल चाहिए, तो सारे को डायरेक्ट न्यूट्रल मिल गया, लेकिन फेस सबको इनडायरेक्ट है। तो यहाँ से फेस यहाँ पे इस पॉइंट पे आया। अब देखिए मान के चलिए कि स्विच ऊपर की तरफ दबा हुआ है, तो यानी कि अभी ये और ये पॉइंट कनेक्ट है, तो फेस यहाँ से होके और इस वायर के सहारे स्विच के इस पॉइंट पे आ गया। अब ये भी स्विच ऊपर की तरफ ही दबा हुआ है, तो यानी कि ये पॉइंट और ये पॉइंट कनेक्ट है। motor चलने के लिए ये और ये कनेक्ट होगा जब भी motor में सप्लाई जाएगा, क्योंकि फेस यहाँ पे है। तो इसको स्विच ऑन करेंगे तो यहाँ से फेस मिल जाएगा और motor चलने लगेगा। ये अभी ऑफ मोड में है तो ये दोनों कनेक्ट है, लेकिन फेस यहाँ पे है तो ये दोनों कनेक्ट होगा जब भी motor चलेगा, तभी डिसकनेक्ट है। तो ये इस तरीके से ये फर्स्ट Floor से बंद और चालू कर सकते हैं। जैसे कि ये motor चालू करेंगे, जैसे स्विच नीचे करेंगे तो ये और ये कनेक्ट हो जाएगा तो motor चलने लगेगा, और इसको ऊपर करेंगे तो ये और ये कनेक्ट होगा, लेकिन फेस यहाँ पे है जिसके कारण से ये motor को सप्लाई नहीं मिल पाएगा। अब यहाँ पे आइए, देखिए अब यहाँ फेस है तो ये ऊपर की तरफ है, तो अभी ये दबा हुआ है जैसे स्विच, तो अभी ये और ये पॉइंट कनेक्ट है, तो फर्स्ट Floor पे ऑफ मोड में है। लेकिन अब सेकंड Floor पे आइए तो क्या करेंगे कि इसको नीचे कर देंगे, इसको ऑन करेंगे तो ये सप्लाई जो है यहाँ पहुँच गया और ये और ये दोनों पहले से कनेक्ट है, फिर motor को सप्लाई मिल गया, motor चलने लगा। और इसको ऑफ करेंगे तो ये ऊपर चला गया, तो ये motor को सप्लाई नहीं मिल रहा है, तो इसलिए motor नहीं चल रहा है। इस तरह से फर्स्ट Floor से भी आप motor को बंद और चालू कर सकते हैं और सेकंड Floor से भी motor को बंद और चालू कर सकते हैं। तो ऐसे ही कनेक्शन करना है। अब एक बात का ध्यान रखिए कि ये जो वायर सब लगा हुआ है वो कितना लंबा आपको लगाना है, कि ये फ्लोर फर्स्ट Floor से सेकंड Floor की कितनी दूरी है उतना ही लंबा ये सब वायर लगेगा। एम सी बी से ये स्विच की कितनी दूरी है वो नाप ले और वायर उतना ही लंबा लंबा लगाएं। कोई कन्फ्यूज़न हो या मन में कोई सवाल या सुझाव आ रहा हो तो हमें कमेंट ज़रूर करिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आगे भी आप लोग देख पाएँ। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, thank you.